Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Ranjan study centre में आपका स्वागत है। हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे ड्रेनेज का जो बचा हुआ पार्ट था, ड्रेनेज लेसन का, लेक्स। लेक्स का मतलब होता है झील, तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और इसके बाद मैं इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस लेसन का जो भी है वो दूंगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि लेक्स है क्या। तो lakes is a large area surrounded by land, यानी कि पानी का ऐसा जगह जहाँ चारों तरफ से ज़मीन से घिरा होता है, वहाँ बहुत जो है गहराई में यानी बहुत मात्रा में पानी जमा हो, उसे झील कहा जाता है। इंडिया हैज़ मैनी लेक्स, यानी इंडिया में बहुत सारे प्रकार की झीलें पाई जाती हैं। Manmade lake and natural lake. Manmade lake क्या है? तो जो इंसानों के द्वारा बनाई जाती है, यानी कि मनुष्य उसको बनाता है, जैसे कि कोई डैम वगैरह हो गया, वहाँ पे पानी को जमा करने के लिए बनाया जाता है, तो वो मैनमेड लेक कहलाता है। नेचुरल लेक जो कि नेचुरल नेचर के द्वारा अपने आप पहले से ही बना हुआ लेक होता है। और नेक्स्ट है सॉल्ट वाटर लेक और फ्रेश वाटर लेक, यानी जो लेक होते हैं वो, वो उसमें से जो वाटर है उस, वो भी दो क्वालिटीज़ के होते हैं। एक होता है सॉल्ट वाटर, यहाँ की जहाँ के जहाँ का जो पानी है वो खारा पानी होता है। जैसे एग्जांपल में हम लोग देख सकते हैं सांभर लेक, जो कि राजस्थान में सांभर लेक है, वो एक सॉल्ट वाटर लेक है। और फ्रेश वाटर लेक यानी कि यहाँ का जो पानी होता है वो ताज़ा होता है, पीने लायक होता है, यानी कि इसका यूज हम लोग कर सकते हैं। जैसे वुलूर लेक जो है जम्मू एंड कश्मीर में। तो नीचे मैंने और कुछ लेक का नाम लिखा है, जैसे Wular lake, Dal lake, Pulicat lake, Chilka lake, ये सब लेक जो है इंडिया में। तो इंडिया में बहुत सारे लेक पाए जाते हैं। और आपका जो एग्ज़ाम में है वो मैप में एक नंबर का लेक हमेशा जो है देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है इस लेसन का। अब हम लोग देखेंगे इस लेसन में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो देखेंगे। हाँ, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ड्रेनेज लेसन का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पहला नंबर है difference between Himalayan river and peninsular river, यानी हिमालय से निकलने वाली नदियाँ और पठारी भागों से निकलने वाली नदियों में क्या डिफरेंस है वो दिखाना है। दूसरा है difference between Ganga and Godavari river, यानी गंगा नदी और गोदावरी नदी जो है उसका डिफरेंस दिखाना है। Why is Godavari river known as Dakshin Ganga, तीसरा क्वेश्चन यही है, यानी कि गोदावरी जो रिवर है उसको दक्षिण गंगा क्यों कहा जाता है। चौथा क्वेश्चन देखेंगे, state three economic benefits of lake and river, यानी जो झील है और जो नदी है, झील और नदी का क्या इकोनॉमिक बेनिफिट है हम लोगों को, वो दिखाना है। पांचवा क्वेश्चन है explain three causes of river pollution, यानी जो नदी प्रदूषित होती है, गंदी होती है, उसके तीन कारण लिखने हैं। छठा क्वेश्चन है Characteristics of river Ganga, Indus, Godavari and Brahmaputra, यानी सभी नदियों की विशेषता, यानी जो गंगा नदी है, इंडस नदी, ब्रह्मपुत्र नदी और जो गोदावरी नदी है, ब्रह्मपुत्र, ये सब सभी नदियों का विशेषता हमको बताना है। तो ये था इस लेसन का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।